अस्सलाम वालेकुम। तो हमारे घर में बहुत दिनों के बाद बन रहा anda biryani. सभी बोल रहे थे कि बहुत टाइम हो गया है खाए हुए, तो हमने सोचा कि आज बना ही देते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि चावल को दो तीन बार अच्छे से धो लेंगे और धोने के बाद पानी में डाल देंगे फूलने के लिए। और यहाँ पर हमने चार आलू को मोटे मोटे कट कर लिया है, इसे भी अच्छे से धो के एक छन्नी पर रख देंगे। और दूसरे तरफ हमने अंडा को चढ़ा दिया है उबलने के लिए। और अब क्या करेंगे कि जितनी चीज़ें हमें चाहिए biryani में इस्तेमाल करने के लिए, तो सारी चीज़ें को इकट्ठा कर लेंगे कि हमें इधर उधर दौड़ना ना पड़े। और यहाँ पर हमने अंडा उबाल के छिलका अच्छे से उतार लिया है। अब हम क्या करेंगे, अंडा में सब तरफ थोड़ा-थोड़ा कट लगा लेंगे। अब हमें अंडे के ऊपर डालना है आधा टीस्पून नमक, आधा टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर और सब तरफ ना सारे मसाले को अच्छे से मिला लेना है। और आलू में हमें थोड़ा सा फूड कलर और नमक डाल के मिलाना है। अगर आप चाहे तो फूड कलर के जगह हल्दी पाउडर डाल के अच्छे से मिला लीजिएगा। अब इसे भी साइड में रखते हैं और गैस पर एक कढ़ाई चढ़ा के गरम कर लेते हैं तेल उसमें, और सारे अंडे डाल के ना चलाते हुए हमें अच्छे से सब तरफ फ्राई कर लेना है। जब अंडा फ्राई हो जाए तो एक प्याला में निकाल लेंगे और उसी तेल में आलू डाल के उसे भी फ्राई कर लेना है। लेकिन हमें इसे ढक देना है और लो फ्लेम पर फ्राई करना है कि ताकि हमारा आलू भी अच्छे से पक जाए। अब गैस पर एक दूसरा कढ़ाई चढ़ा के तेल को गरम करेंगे और उसमें कुछ खड़े गरम मसाले डाल देंगे। तो खड़े गरम मसाले ना कुछ सेकेंड तक हमें चलाते हुए पका लेना है। और जो हमने चावल भिगो के रखा था ना, हमने पानी से निकाल लिया था, इसे डाल के आधा मिनट तक चलाते हुए हमें भुनाई कर लेना है। उसके बाद हम यहाँ चावल के हिसाब से गर्म पानी डाल देंगे। तो हमारा चावल चार गिलास था तो यहाँ हमने छह गिलास गर्म पानी लिया है। अब यहाँ डाल देंगे नमक, तो हमने एक से डेढ़ चम्मच नमक डाला है, आप जायके के हिसाब से डाल दीजिएगा। उसके बाद अच्छे से मिला के ढक के हमें चावल पकने तक पका लेना है। तो ये देखिए हमारा खूब अच्छे से आलू फ्राई हो गया है। तो इसे भी हम निकाल लेते हैं और उसी तेल में ना हमें कुछ खड़े गरम मसाले डाल देने हैं। उसके बाद हम डाल देंगे चार टेबल स्पून के बराबर अदरक लहसुन का पेस्ट और उसी प्याले में ना थोड़ा सा पानी को खंगाल के डाल देंगे। और डालेंगे टू टेबलस्पून धनिया पाउडर और जीरा और काली मिर्च पाउडर है one one teaspoon, one tablespoon तीखा लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून गरम मसाला, वन टेबल स्पून नमक डाल देंगे। और फिर डालेंगे हरी मिर्च। तो हमने बीच से हरी मिर्च को कट लगा लिया है। और यहाँ बारीक कटा हुआ हरा धनिया और पुदीना के पत्ती और दो टमाटर को हमने इस तरीके से स्लाइसेस में कट कर लिया है, तो इसे भी डाल देंगे और अच्छे से मिला लेते हैं। तो यहाँ हमने दही भी लिया है, तो एक कप हमने दही लिया है, तो दही को डाल देंगे। और यहाँ हमने चार प्याज को अच्छे से फ्राई कर लिया है, तो थोड़ा सा हमें बचा लेना है और बाकी के प्याज हमें हाथों से मसलते हुए डाल देना है। और यहाँ थोड़ा सा हमें पानी भी डाल देना है कि मसाले हमारे अच्छे से पक जाए और भुनाई भी हो जाए। तो अब यहाँ ढक देते हैं मसाले को और बीच बीच में ना हमें ढक्कन हटा के चलाते हुए भुनाई कर लेना है। तो यहाँ पर ना दो तीन मिनट मसाले को भूनते हुए हो गया है। तो हम यहाँ पर आलू डाल देंगे कि जो थोड़ा बहुत आलू हमारा कच्चा है ना, तो मसाले के साथ पक भी जाएगा और मसाले भी हमारे अच्छे से भून जाएंगे। तो ये देखिए मसाला हमारा मसाला अच्छे से भून गया है और बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें पानी थोड़ा सा डाल देंगे, एक गिलास के बराबर डाल देंगे और अंडा भी डाल देंगे और ढक के हमें पाँच मिनट के लिए और इसे पका लेना है। तो ये देखिए हमारा आलू अंडा ग्रेवी तैयार हो गया है। तो इसे हम साइड में रख देंगे और चावल को चेक कर लेते हैं। तो चावल भी हमारा पक गया है। तो चलते हैं आगे की तैयारी कर लेते हैं। अब चावल के ऊपर डाल देंगे थोड़ा सा फूड कलर, हरा धनिया, पुदीना पत्ती और फ्राई किया हुआ प्याज और उसके बाद डाल देंगे तैयार किया हुआ अंडा और फिर से डालेंगे चावल। चावल के ऊपर से फिर से हमें डालना है फूड कलर, पुदीना पत्ती और हरा धनिया और सेम फिर से हमें एक परत और लगा लेना है और ऊपर से ना हमें थोड़ा सा biryani मसाला छिड़क देना है और ढक के 10 मिनट के लिए हमें दम लगाना है। तो ये हमारा anda biryani तैयार हो जाएगा। तो ये biryani सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था और बहुत दिनों के बाद खा रहे थे ना तो और भी टेस्टी लग रहा था। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप सभी को भी बहुत पसंद आएगा। और आप सभी को ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।